Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे FLUCONAZOLE DRUG के बारे में। तो FLUCONAZOLE का हम BASIC USE सबसे पहले सीखेंगे और करेंगे उसके डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी। तो FLUCONAZOLE की जो एक एंटीबायोटिक ड्रग है तो उसको डिटेल में समझते हैं ये वीडियो लेक्चर में और जानते हैं उसके अलग-अलग यूजेस के बारे में, कब इसको यूज़ किया जाता है और क्या उसके BASIC USE वगैरह है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें Android application Google Play Store पर से। अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए FLUCONAZOLE का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आप क्लियर करिए। तो FLUCONAZOLE जो है वो ANTIFUNGAL मेडिकेशन कही जाती है और बहुत सारे नंबर ऑफ fungal infection को ट्रीट करने के लिए ये यूज़ किया जाता है। तो FLUCONAZOLE क्या है, तो ANTIFUNGAL मेडिकेशन है। तो ये सबसे पहले पॉइंट आप जो है वो याद रखिए कि जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। तो FLUCONAZOLE और जो यूज़ है उसका बहुत सारे fungal infections को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ किया जाता है। And it is a triazole antifungal drug. तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ट्राइएजोल ANTIFUNGAL मेडिकेशन कही जाती है कि because उसके अंदर जो केमिकल स्ट्रक्चर्स के अंदर ट्राइएजोल्स रिंग वगैरह प्रेजेंट होती है एंड सिस्टमेटिकली उसकी body पर इफेक्ट रहती है। तो ये जो है वो बहुत सारे number of fungal and yeast infection को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, साथों साथ उसको prevent करने का भी काम करता है। तो prevent भी करता है और साथों साथ ट्रीट करता है बहुत सारे number of fungal infection as well as a yeast infection. And it is work by stopping the growth of certain type of fungus. कि जो अलग-अलग fungus के कारण जो हमें fungal infections होते हैं तो क्या करती है ये मेडिकेशन, उनकी ग्रोथ को ही स्टॉप करती है, stopping the growth of certain type of fungus. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए कि FLUCONAZOLE ANTIFUNGAL मेडिकेशन हो गई, क्या काम करती है, तो अलग-अलग fungal infections के सामने उसकी ANTIFUNGAL एक्टिविटी देता है और स्टॉप करता है fungus के ग्रोथ को। तो ये होगा उसका बेसिक कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पे आप उसके टैबलेट्स देख सकते हैं मार्केटेड फॉर्मुलेशंस के अंदर कि जो सिप्ला का ये 150 mg का tablet as well as FDC का जोकॉन 150 करके उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन जो है वो आप देख सकते हैं कि जिसके अंदर सिर्फ एक टैबलेट है ये वाले कंटेनर के अंदर, कि ये वाली जो है आप एक टैबलेट देख सकते हैं।
तो उसके डोजेज हम आज समझ आगे सीखेंगे, उसके अंदर जानेंगे कि कुछ डिसीज़ के अंदर सिर्फ एक ही टैबलेट लेनी लेनी होती है, जबकि कुछ डिसीज़ में उसके डेली डोजेज वगैरह होते हैं, तो वो समझते हैं आगे लेक्चर के अंदर। तो अब समझ लीजिए उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म। तो FLUCONAZOLE का जो टैबलेट डोजेस फॉर्म भी अवेलेबल है कि जो यहाँ पे आप स्लाइड पे देख रहे हैं कि उसके 150 मिलीग्राम्स के टैबलेट, उसके अलावा FLUCONAZOLE की जेल भी अवेलेबल होती है कि जो जेल फॉर्म हम कहते हैं, क्रीम्स वगैरह जो सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म कहते हैं, उसमें भी वो अवेलेबल है। एज वेल एज उसका कैप्सूल डोजेस फॉर्म भी बनाया जाता है कि जो ओरली पेशेंट यूज़ करते हैं ये कैप्सूल, और उसकी स्ट्रेंथ रहती है 150 मिलीग्राम। उसके अलावा FLUCONAZOLE का इंजेक्शन्स भी मार्केट के अंदर अवेलेबल है कि जो आप पेरेंट्रल डोजेस फॉर्म कह सकते हैं, सिंगल डोज कंटेनर यहाँ पे है and for intravenous use only. तो आईवी यूज़ के लिए उसका इंजेक्शन भी अवेलेबल है। उसके अलावा उसके आई ड्रॉप्स भी आप देख सकते हैं कि 0.3% कॉन्सेंट्रेशन के आई आई ड्रॉप्स की जो एफडीसी उसको डिज़ाइन करता है। एंड ये वाला भी एक आई ड्रॉप्स देख सकते हैं FLUCONAZOLE के। उसी अलावा इसके अलावा FLUCONAZOLE का सस्पेंशन सिरप टाइप फॉर्म भी मार्केट के अंदर अवेलेबल है। तो FLUCONAZOLE के आप समझिए अच्छे से BASIC USE के बारे में। तो सबसे पहला जो उसका BASIC USE है वो है अलग अलग जो कैंडिडायसिस वगैरह जो होते हैं कि कैंडिडा अल्बिकेंस के कारण होने वाले जो fungal infection की, ये वाला आप डायग्राम देखिए फर्स्ट कि जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि कैंडिडायसिस इस टाइप के जो स्किन के ऊपर ये जो रैसिस टाइप जो डेवलप होते हैं जिसको कैंडिडायसिस कहा जाता है। उसी तरह से समझो कि ओरल कैविटी के अंदर ये कैंडिडायसिस होते हैं तो इस टाइप का ये प्रोड्यूस करते हैं, तो ये भी एक टाइप के कैंडिडायसिस भी है। सेम लाइक that वजाइना के अंदर भी इस टाइप के कैंडिडायसिस डेवलप होते हैं कि जो वजाइनल इन्फेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल बनते हैं। तो ये अलग अलग कैंडिडायसिस को ट्रीट करने के लिए भी FLUCONAZOLE यूज़ किया जाता है। उसके बाद ये वाला जो सेकंड डायग्राम देखो कि जो नंबर दो लिख रहा हूँ मैं, तो वो है ब्लास्टोमाइकोसिस की कंडीशन कि इस टाइप के जो नज़ल के एरिया के आसपास या फिर आपके चेहरे पे ये जो ब्लास्टोमाइकोसिस होते हैं उसको भी ट्रीट करने के लिए FLUCONAZOLE यूज़ किया जाता है। फिर कोकाइडियो डोमाइकोसिस, ये वाले कि इस टाइप के पैचेस डेवलप होता है आपकी स्किन के ऊपर, कि ऐसे जो fungal infection होता है कि जिसको मेडिकल टर्म्स में कहा जाता है कोकाइडियोडोमाइकोसिस, कि उसको भी ट्रीट करने के लिए ये यूज़ किया जाता है। फिर क्रिप्टोकोकाइसिस, ये वाला देखो कि आपके नेल जो फिंगर्स के ऊपर इस टाइप के ये जो डेवलप होते हैं कि जिसके अंदर पानी या फिर पस जैसा कई बार आपको देखने को मिलता है, लिक्विड भरा हुआ होता है, तो जिसको कहा जाता है क्रिप्टो कोकोसिस। तो क्रिप्टोकोकोसिस की भी ट्रीटमेंट के लिए FLUCONAZOLE के जो टैबलेट्स है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। उसके अलावा ये देखो नंबर, ये तीन वाला आपने देखा, ये नंबर चार, ये देखो नंबर फाइव कि जिसको लिखा है हिस्टोप्लाज्मोसिस। तो हिस्टोप्लाज्मोसिस किस टाइप के, ये जो रैसेस जैसे आपको देखने को पैचेस वगैरह आपके स्किन ऊपर डेवलप होते हैं कि जो देखने में इस टाइप के होते हैं कि जिसको ट्रीट करने के लिए भी FLUCONAZOLE के टैबलेट्स प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर नंबर छः में आप देखो डर्मेटोफाइटोसिस, किस टाइप के जो रिंग वॉर्म्स वगैरह होते हैं वो भी एक टाइप के डर्मेटोफाइटोसिस ही है, और इस टाइप के स्किन ऊपर आपके डेवलप होना वो भी डर्मेटोफाइटोसिस ही है कि जो एक टाइप का fungal infection है। उसके बाद ऐसा जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है आपके बैक के ऊपर या फिर आपके पेट वगैरह के भाग में, तो उसको जो हम कहते हैं पिटारियासिस वेर्सिकोलर, तो उसको भी ट्रीट करने के लिए जो FLUCONAZOLE के टैबलेट्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो ये सब आप अलग-अलग ये जो आप देख सकते हैं fungal infection, ये सभी को ट्रीट करने के लिए FLUCONAZOLE का जो है उसका BASIC USE. तो यहाँ से मैं ये एनोटेशन हटाता हूँ, तो आप जो इसका स्क्रीनशॉट जो है वो अच्छे से ले सकते हैं कि ये वाली जो स्लाइड का स्क्रीनशॉट लेकर रखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। इवन मैं नंबरिंग भी कर देता हूँ कि ये वाला नंबर वन है, this is one, ये नंबर टू, ये वाला रहेगा थ्री, this is number four, ये वाला फाइव, ये सिक्स है and this is a seven. तो ये जो अलग-अलग सेवन टाइप के जो बेसिक fungal infections होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए FLUCONAZOLE यूज़ किया जाता है। तो fluconazole is a water soluble triazole having a wider range of activity than ketoconazole, कि जो कीटोकोनाजोल भी सिमिलर ड्रग है FLUCONAZOLE के जैसे ही, बट उसके कंपेयर में उसकी जो रेंज, जो एक्टिविटी की रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा है। वाटर सॉल्यूबल उसको कहा जाता है कि वाटर के अंदर सॉल्यूबल है, इसी के कारण आप देखो उसके आई ड्रॉप्स वगैरह अवेलेबल है, एज वेल एज FLUCONAZOLE का intravenous suspension as well as जो इंजेक्शन फॉर्म जो आप देख रहे हैं वो भी अवेलेबल है कि वो उसकी सॉल्युबिलिटी वाटर के अंदर अच्छी होती है। Indications include the cryptococcal meningitis, systemic and mucosal candidiasis in both normal and immunocompromised patient. Then coccidioidal meningitis and some tinea infections की जैसे हमने ये जो अभी प्रीवियस स्लाइड के अंदर देखा किस टाइप के जो आपके स्किन के ऊपर जो स्किन infections होते हैं कि जिसको हम एक टाइप के fungal infection कह सकते हैं, ये सभी को ट्रीट करने के लिए ये जो है वो यूज़ की जाती है।
तो उसके हम इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट्स जानते हैं। तो fluconazole is 94 percent is absorb, कि 94 परसेंट उसका एब्जॉर्प्शन अच्छे से हो जाता है आपकी body के अंदर। Oral bioavailability is not affected by food और गैस्ट्रिक पीएच। कि हम जानते हैं कि जब आप कोई टैबलेट्स वगैरह लेते हैं तो गैस्ट्रिक पीएच के कारण कई बार या फिर जो स्टमक के अंदर जो फूड प्रेजेंट होता है उसके कारण उसकी इफेक्ट जो है वो चेंज होती है, बायोअवेलेबिलिटी के ऊपर असर पड़ता है। तो ओरल बायोअवेलेबिलिटी पर कोई अफेक्ट नहीं होता, नॉट अफेक्टेड बाय फूड और गैस्ट्रिक पीएच, जिसके कारण उसकी जो एब्जॉर्प्शन है वो आपको 94 परसेंट जितना मिलता है कि जब आप उसका प्रॉपर डिसोल्यूशन करते हैं। It is primarily excreted unchanged in urine with a one half T one half of 25 to 30 hours. मतलब कि जो उसकी हाफ लाइफ जो हम कहते हैं फार्माकोलॉजी के अंदर, तो उसकी जो हाफ लाइफ जो आपको मिलती है 25 टू 30 आवर्स। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि it is primarily excreted unchanged in urine with half life of 25 to 30 hours. Fungicidal concentrations are achieved in nail, vagina and saliva, and penetration into brain and cerebrospinal fluid is good. तो उसकी जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन देखें तो फंगिसिडल है, मतलब कि fungus को कम्प्लीटली किल करती है और उनकी जो ग्रोथ है वो इनहिबिट कर देती है। एंड नेल्स वगैरह के अंदर, वजाइना, सलाइवा वगैरह के अंदर आप उसके कॉन्सेंट्रेशंस जो है वो आपको मिलेंगे कि जब आप किसी के सैंपल्स देखें कि नेल के सैंपल्स देखते हैं, vaginal secretion, saliva as well as brain and cerebrospinal fluid के अंदर भी उसकी कॉन्सेंट्रेशन मतलब कि जो एब्जॉर्ब होती है अच्छे से और अपनी जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है वो अच्छे से अचीव होती है। Dose reduction is needed in renal impairment, कि जब किसी को रीनल इम्पायरमेंट का प्रॉब्लम है तो उसके अंदर DOSE जो है वो आपको रिड्यूस करना होता है। तो dose reduction is needed in renal impairment. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है FLUCONAZOLE के बारे में। तो अब उसके यूजेस हम अच्छे से समझते हैं। तो fluconazole can be administered orally as well as intravenous in severe infections, कि जो हमने प्रीवियस अलग अलग स्लाइड में देखा कि जो बहुत सारे अलग अलग fungal infection है उसको ट्रीट करने के लिए उसको ओरली भी दिया जाता है कि जो उसके टैबलेट्स वगैरह हैं, एज वेल एज जो इंट्रावेनसली जो उसका इंजेक्शन है वो भी पेशेंट को दिए जाते हैं। और single dose 150 fifty M G oral dose can cure vaginal candidiasis with few relapses. कि यहाँ पे देखो कि जो सिंगल DOSE के जो टैबलेट्स आती है कि सिंगल DOSE में 150 मिलीग्राम के समझो कि आप टैबलेट यूज़ करते हैं और वो ओरली, तो जो वजाइनल कैंडिडाइसिस होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं उसके बाद ये सिंगल DOSE रहेगा, ये खास ध्यान रखिए। सिंगल DOSE मतलब कि पेशेंट एक ही बार उसको यूज़ करता है, मतलब कि वीक में एक बार, और फिर समझो कि क्योर नहीं होता तो फिर से वन वीक और ले सकते हैं। मतलब मैं यहाँ पे समझाता हूँ कि वजाइनल कैंडिडाइसिस में क्या होता है कि सिंगल DOSE 150 mg की, जैसे आप यहाँ पे 100 mg का टैबलेट देख सकते हैं, उसी तरह से आपका जो कंटेनर होगा, ब्लिस्टर होगा, उसमें सिर्फ एक ही टैबलेट यहाँ पे दी होगी और ये टैबलेट की स्ट्रेंथ होगी 150 mg और पेशेंट जो है वो वीक वन में लेता है एक बार, कि वीक में एक ही लेना है वजाइनल कैंडिडाइसिस के अंदर। फिर दूसरे वीक में ज़रूरत पड़े तो ही टैबलेट लेनी है, अगर ठीक हो जाता है वजाइनल कैंडिडाइसिस तो नेक्स्ट वीक फिर से वो टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये होता है कि सिर्फ एक ही टैबलेट, सिंगल टैबलेट से ही वजाइनल कैंडिडाइसिस जो है वो, कि जो वजाइनल इन्फेक्शन जो हम कहते हैं वो ट्रीट हो जाते हैं और ये ओरल ही एक ही टैबलेट खानी होती है। फिर बात करें कि ओरल FLUCONAZOLE कि जो ये वाला आप देख सकते हैं कि 100 मिलीग्राम्स के जो टैबलेट 100 mg पर डे कि एक दिन में डे वन है समझो, इस तरह से लिखता हूँ मैं कि डे वन है तो डे वन को आप लेते हैं 100 मिलीग्राम, तो 100 milligram per day for two weeks, मतलब कि एटलीस्ट दो वीक के लिए, दो वीक मतलब कि एटलीस्ट आप 14 डेज तक वो टैबलेट्स खाते हैं। दो वीक मतलब कि 14 days is highly effective in oropharyngeal candidiasis, कि जो ओरल कैविटी के अंदर जो कैंडिडाइसिस होते हैं, कि जैसे हमने प्रीवियस एक लेक्चर में क्लोट्राइमाजोल में दिखा था कि उसकी चीवेबल टैबलेट्स वगैरह आती है, उसी तरह से FLUCONAZOLE जो है वो पेशेंट ओरली डायरेक्टली यूज़ करता है और उसको ये टैबलेट्स स्वैलो करनी होती है, एज वेल एज ये ओरल कैविटी में भी डिस्पर्स हो जाती है। कि देखो FLUCONAZOLE डिस्पर्सिबल टैबलेट्स यहाँ पे लिखा है कि जो एफडीसी बनाता है 100 मिलीग्राम और डीटी में लिखा है, मतलब कि ओरली डिसइंटीग्रेशन टैबलेट आपकी ओरल कैविटी में ही वो इजीली डिसइंटीग्रेट हो जाती है। एंड ये टैबलेट्स को दो वीक तक आप ले सकते हैं कि जब किसी को ओरोफेरेंजियल कैंडिडायसिस है and taken orally by patient 100 milligram. तो इस तरह से डे वन को आप 100 मिलीग्राम लेते हैं, डे टू को, day three, same like that 14 days तक पेशेंट जो है वो ये टैबलेट जो है वो डेली लेता है FLUCONAZOLE के। तो ये था important about the fluconazole dose and use. दूसरी और डिसीज़ के अंदर हम जाने तो fluconazole 100 mg per day for two to three weeks is the first line treatment for candida oesophagitis. कि कैंडिडा अल्बिकेंस के कारण समझो कि आपकी इसोफेगस में सेम इन्फेक्शन हुआ है, fungal infection, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो गया है, सोर्स वगैरह डेवलप हो गए हैं। तो कैंडिडा इसोफेगाइटिस के अंदर 100 mg पर डे कि ये वाले जो टैबलेट्स है 100 मिलीग्राम वाले कि डे वन जो है उस दिन आप 100 मिलीग्राम लेते हैं और सेम रिपीट कर सकते हैं आप टू टू थ्री वीक मतलब कि फोर्टीन डेज़ तक, और फोर्टीन डेज़ में भी क्योर ना हो तो एटलीस्ट ट्वेंटी वन डेज़ तक जो है वो पेशेंट डेली हंड्रेड मिलीग्राम के ये जो टैबलेट जो है वो लेता है as per the direction of physician. कि फिजिशियन बिकॉज यहाँ पे देखो इसके कंटेनर के ऊपर ये रेड लाइन है, तो रेड लाइन मतलब कि एंटीबायोटिक्स, और ये एंटीबायोटिक्स जो है वो हमेशा कैसे रहते हैं, R X only. Are X only मतलब कि प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही आपको यूज़ करने होते हैं, बिना प्रिस्क्रिप्शन यूज़ नहीं कर सकते, और प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न के अंडर में ही आपको उसे यूज़ करना है। Most tinea infection and cutaneous candidiasis can be treated with 150 mg weekly fluconazole for 4 week. यहाँ पे समझिए, ये वाले टैबलेट का अब मैं बात करता हूँ कि जो 150 mg की है, ये वाले कि जोकॉन 150 mg, तो उसमें देखो बॉक्स के अंदर एक ही टैबलेट है, एक ही टैबलेट या फिर एक ही कैप्सूल यहाँ पे दिया हुआ है। तो ऐसा क्यों? तो देखो most tinea infections and cutaneous candidiasis, cutaneous मतलब कि आपके स्किन ऊपर जो अलग अलग कैंडिडायसिस होते हैं वो जो ट्रीट किया करने के लिए 150 mg वीकली, 150 mg वीकली मतलब कि वीक वन है आपका फर्स्ट वीक, तो फर्स्ट वीक को आप ये एक टैबलेट लेते हैं ये वाली। फिर समझे कि वीक टू आता है तो फिर से एक और टैबलेट आप लेते हैं या फिर एक कैप्सूल लेते हैं। ऐसे चार वीक तक, मतलब कि सिर्फ चार ही टैबलेट लेनी है आपको एक महीने के अंदर, कि चार वीक मतलब कि कंसिडर कहा जाएगा वन मंथ। तो जब आपको स्किन रिलेटेड जो कैंडिडायसिस होते हैं क्यूटेनियस के स्किन ऊपर जो अलग अलग कैंडिडायसिस होते हैं उसके अंदर सिर्फ 150 फिफ्टी एम जी वीकली ही लेना होता है FLUCONAZOLE, तो वो खास ध्यान रखें। ये जो डिस्पर्सिबल टैबलेट्स है वो कब लेने हैं कि जब उसको ओरल कैविटी के रिलेटेड है कि ओरल थ्रश डेवलप हुए हैं, ओरोफेरेंजियल कैंडिडायसिस है या फिर कैंडिडा एसोफाइगाइटिस के अंदर ही ये दो से तीन वीक तक डेली टैबलेट्स लेता है कि 100 एम जी पर डे यहाँ पे लिखा है, किसके लिए? तो कैंडिडा इसोफेगाइटिस के लिए। बट जब किसी को क्यूटेनियस कैंडिडायसिस है तो उसके अंदर सिर्फ ये वीकली एक ही टैबलेट लेना होता है। इसी कारण देखो ये जो ब्लिस्टर के अंदर भी सिर्फ एक ही कैप्सूल यहाँ पे दिया हुआ है। फिर बात आती है for disseminated candidiasis, cryptococcal coccidioidal meningitis and other systemic fungal infection, the dose is 200 to 400 mg per day for 4 to 12 weeks और अ लॉन्गर। तो जो दूसरे टाइप के जो कैंडिडायसिस होते हैं उसके अंदर कि जब किसी को डिसेमिनेटेड कैंडिडायसिस है, क्रिप्टोकोकल की जो हमने जो सेकंड स्लाइड में सीखा था BASIC USE के अंदर कि कोकाइडियो इडल मेनिंजाइटिस वगैरह है, तो ऐसे केसेस के अंदर 200 से 400 एम जी पर डे, तो 200 से 400 एम जी, जैसे कि आप ये FLUCONAZOLE के 200 एम जी के जो टैबलेट दे रहे हैं, देख रहे हैं, तो ये दिन में पेशेंट दो ले सकता है कि एक मॉर्निंग में एक नाइट में, बिकॉज 200 से 400 एम जी पर डे रहेगा फॉर 4 टू 12 वीक्स और लॉन्गर के, जब तक ठीक ना हो तब तक इसका जो DOSE लेता रहेगा। और फिर उसके जो आई ड्रॉप्स वगैरह हैं, तो आई ड्रॉप्स की अगर हम बात करें तो यूज़फुल इन फंगल केराटाइटिस। ये देखो बाजू के अंदर डायग्राम में ये जो आप देख रहे हैं, मैं आपको हाईलाइट करके अच्छे से दिखाता हूँ ये वाली जगह कि इस टाइप का ये जो फंगल केराटाइटिस जो होता है डेवलप आपके आइज़ के अंदर, तो उसको ट्रीट करने के लिए FLUCONAZOLE के ये आई ड्रॉप्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो यह गया उसके डोजेज एंड यूजेस के बारे में। अब जान लेते हैं कि प्रेगनेंसी में उसको यूज़ करें या ना करें। तो single dose of fluconazole 150 mg to treat vaginal yeast infection during the pregnancy does not appear to be associated with the birth defect. अगर सिर्फ एक ही टैबलेट ली जाती है, ओनली वन टैबलेट, ये देखो ओनली वन टैबलेट, सिर्फ एक ही टैबलेट जो है वो यूज़ करनी है कि जब किसी को वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन होता है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी तो सिर्फ एक ही टैबलेट लेने की, जैसे आपको ये FLUCONAZOLE का टैबलेट 150 एम जी है, बॉक्स के अंदर भी लिखा है वन टैबलेट, और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ब्लिस्टर के अंदर सिर्फ एक ही टैबलेट है, तो एक टैबलेट जो आप लेते हैं तो that would be the safe, ये वाला सेफ है एंड उसके कोई बर्थ डिफेक्ट होते नहीं है, no any birth defect by using only one single tablet, एक ही टैबलेट यूज़ करनी है तो इससे जो वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन होता है वो ट्रीट हो जाता है। आगे समझिए उसी के बारे में, तो patient should know should notify their health care professional if they are pregnant और become pregnant while taking fluconazole. तो आपके हेल्थ केयर प्रोफेशनल को अच्छे से आपको बताना चाहिए कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन है, तो उस तरह से वो आपका जो DOSE जो है वो फिक्स करेंगे, बिकॉज वजाइनल जो यीस्ट इन्फेक्शन होता है प्रेगनेंसी के दौरान तो उसके उस वक्त आप हायर डोजेस नहीं ले सकते, बिकॉज ये वैसे तो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में है, बट जब कोई एक ही सिंगल DOSE लेता है तो वो सेफ रहता है। तो सिर्फ एक ही सिंगल टैबलेट लेनी है कि जब प्रेगनेंसी के दौरान वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन होता है। तो ये खास ध्यान रखिए, ये स्लाइड आपके लिए काफ़ी आईएमपी है।
आगे समझेंगे उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो उसकी mechanism of action clotrimazole and ketoconazole की तरह ही है कि fluconazole is a fluorine substituted bis triazole antifungal agent और इसकी जो मैकेनिज्म है वो क्या करता है, इनहिबिट करता है लैनोस्टेरॉल 14 अल्फा डी मिथाइलेस की एक्टिविटी। तो यहाँ पे देखो स्क्विलिन जो है वो उसकी ज़रूरत पड़ती है लैनोस्टेरॉल को डेवलप करने के लिए और उस वक्त स्क्विनोलिनो इपोक्सीडेज एंजाइम हेल्प करता है और बनता है लिनोस्टेरॉल। लेनोस्टेरॉल में से अल्गोस्टेरॉल बनने के लिए ज़रूरी है लेनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेस और अर्गोस्टेरॉल जब डेवलप हो जाता है तो उसको यूटिलाइज करती है कोई भी fungus उसके सेल मेम्ब्रेन को डेवलप करने के लिए। कि बाजू में जो आप फंगल सेल देख रहे हैं तो वो सेल के आसपास ही उसकी कंप्लीटली सेल मेम्ब्रेन जो है वो आप देख सकते हैं। तो ये सेल मेम्ब्रेन के डेवलप करने के लिए ज़रूरी है ये अर्गोस्टेरॉल। अर्गोस्टेरॉल किस में से बनता है, लेनोस्टेरॉल में से, और लेनोस्टेरॉल के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है स्क्विलिन और स्क्लिनोली इपोक्सीडेस एंजाइम। तो दूसरे जो ANTIFUNGAL है कि टर्बिनाफिन है, ब्यूटेनाफाइन, वो स्क्विलिन ऑक्सीडेस वगैरह को इनहिबिट करते हैं। बट ये जो हम एजोल्स सीख रहे हैं तो एजोल्स क्या करते हैं कि एजोल की जो एक्टिविटी है वो डायरेक्टली यहाँ पे रहती है कि लैनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेस, और ये पाथवे बंद कर देते हैं कि जैसे कीटोकोनाजोल करता है, फ्लुकोनाजोल एंड क्लोट्राइमाजोल, कि जिसके कारण ये जो फंगल सेल है उसका ये जो सेल मेम्ब्रेन का फर्दर जो डेवलपमेंट है जो कम्प्लीटली क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। तो यहाँ पे देखो मैं रेड पेन से अब बताता हूँ कि ये वाली जो एक्टिविटी है वो बंद हो जाएगी कि लैनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेस को इनहिबिट कर दे। यहाँ पे लिखा है कि it is mechanism of action like that of other azoles involve in interruption of the conversion of lanosterol to ergosterol, कि ये लैनोस्टेरॉल से जो अर्गोस्टेरॉल बनता है ये प्रोसेस को कम्प्लीटली बंद करवाता है via binding to fungal cytochrome P four fifty and subsequent disruption of fungal cell membrane. अब 14 अल्फा डीमिथाइलेस जो है लैनोस्टेरॉल, उसकी ज़रूरत है लैनोस्टेरॉल में से अर्गोस्टेरॉल बनाने के लिए। अब यही एंजाइम नहीं होगा तो आगे ना ही अर्गोस्टेरॉल बनेगा और अर्गोस्टेरॉल नहीं होगा तो ये फंगल के सेल मेम्ब्रेन भी डेवलप नहीं होंगे और जिसके कारण ये फंगल सेल की क्या हो जाएगी, आगे जाके डेथ हो जाएगी, वो कम्प्लीटली क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, जिसके कारण ये मेडिकेशन अपनी फंगीसीडल एक्शन आपको देता है कि फंगीसीडल एक्शंस जो अचीव होती है फ्लुकोनाजोल की, ये है उसके मेन मैकेनिज्म उसके बिहाइंड।
अब साइड इफ़ेक्ट भी समझ लेते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट कॉमन है, नोजिया होता है कि जो जी मचलना जो हम कहते हैं कि नोजिया होना, और नोजिया जब होता है तो ऑब्वियसली पेशेंट को वॉमिटिंग तो हो ही जाती है, एब्डोमिनल पेन रहता है और उसके कारण कई बार डायरिया जैसे कंडीशन भी डेवलप होती है, रैशेस डेवलप होते हैं, हेडेक जैसा फील होता है आपको एंड साथों साथ डायरिया हो गए एंड वीकनेस वगैरह फील होती है कि जब कोई पेशेंट FLUCONAZOLE के जो टैबलेट्स वगैरह को यूज़ करता है। फिर बात करें उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, तो कब उसको यूज़ ना करें कि व्हेन डू नॉट यूज़, ये खास मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ क्योंकि आप लोग कंफ्यूज ना हो कि do not use if, do not use if, तो सबसे पहला पॉइंट ये, low amount of magnesium in the blood, आपके ब्लड के अंदर मैग्नीशियम कम है तो FLUCONAZOLE यूज़ ना करें बिकॉज FLUCONAZOLE मैग्नीशियम कम करवाता है। ऑलरेडी आपका फ्लू, अ, मैग्नीशियम कम है तो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। Low amount of potassium in the blood, तो ये भी पोटेशियम डिक्रीज करता है इसलिए ऑलरेडी पोटेशियम कम है तो उसको यूज़ ना करें। टॉर्सेड द पॉइंट और type of abnormal heart rhythm जो कहते हैं उसका प्रॉब्लम है आपको, तो भी आप उसको यूज़ ना करें। Do not use if you have a torsade de pointe like condition की जिसको हम कहते हैं एबनॉर्मल हार्ट रिदम, कि हार्ट रिदम आपकी इरेगुलर है, इरेगुलर हार्ट बीट्स का प्रॉब्लम है तो FLUCONAZOLE को यूज़ ना करें। Prolong QT inter, QT interval on EKG, EKG जो हम बात करते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, वहाँ पे समझे कि प्रोलॉन्ग होता है क्यूटी, कि जो एबनॉर्मल हार्ट रिदम्स दिखाता है EKG, abnormal EKG with QT changes from birth, abnormal liver function test, pregnancy as well as chronic kidney disease की जो हमने बात की थी कि रीनल इम्पेयरमेंट वगैरह है, किडनी का रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उस वक्त जो है वो खास प्रिकॉशंस के साथ जो है वो FLUCONAZOLE यूज़ किया जाता है। साथ ही प्रेगनेंसी के अंदर भी कॉन्ट्राइंडिकेशन में सिर्फ only single dose is recommended, सिर्फ सिंगल DOSE 150 एम जी का है रिकमेंडेड है प्रेगनेंसी के दौरान। तो ये था स्पेशल लेक्चर FLUCONAZOLE के ऊपर कि जो लेक्चर नोट्स आप PHARMAROCKS की ऐप ऊपर आसानी से ले सकते हैं। PHARMAROCKS की ऐप डाउनलोड करें और वहाँ से PHARMAROCKS के लेक्चर नोट्स पीडीएफ वगैरह एक्सेस करें। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। एक्सेस कर सकते हैं स्टडी मटेरियल को, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। एंड्रॉयड यूज़र है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड ऐप, आईफोन यूज़ करते थे ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.